स्वागत है दोस्तों आपका इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे शाकाहारी किसे कहते हैं। अंग्रेजी में इसको हम vegetarian बोलते हैं। तो इसकी डेफिनेशन ये होगी कि शाकाहारी वह व्यक्ति होता है जो अपने आहार के अंदर, खाने के अंदर मांस, मुर्गी, मछली या अन्य समुद्री जीवों का सेवन नहीं करता है और ये खाने में मुख्य रूप से फल, सब्जियां, अनाज, दालें, नट्स और बीजों का सेवन करता है। तो उसी आदमी को हम शाकाहारी बोलेंगे। शाकाहारी भी कई प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के खासकर। शुद्ध शाकाहारी जिसको हम वीगन बोलते हैं, ये जो लोग होते हैं किसी भी प्रकार के पशु उत्पादन का सेवन नहीं करते, क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं दूध ले लेते हैं, शहद खा लेते हैं, तो ये दूध, अंडे, शहद इन सब को भी नहीं खाते हैं, तो इनको हम वीगन शुद्ध शाकाहारी बोलते हैं। दूसरा टाइप होता है लैक्टो ओवो शाकाहारी, यानी ये लोग दूध और अंडे का सेवन तो कर लेते हैं लेकिन मांस नहीं खाते हैं। और तीसरा होता है पेस्केटेरियन, ये लोग मछली और समुद्री भोजन का सेवन तो कर लेते हैं लेकिन अन्य प्रकार का मांस नहीं खाते। तो ये तीन प्रकार के शाकाहारी होते हैं। मुख्य रूप से अगर शुद्ध शाकाहारी को देखें तो वही जो एक ऐसा शाकाहारी होता है जो किसी प्रकार का पशु उत्पादन या मांस मछली कुछ नहीं खाता है। शाकाहारी होने के कुछ मुख्य कारण हो सकते हैं, जैसे स्वास्थ्य। कुछ लोगों का यह मानना है कि जो शाकाहारी भोजन होता है उससे हृदय रोग, मधुमेह, जो डायबिटीज़ है, कुछ प्रकार के कैंसर जैसी बीमारियों के खतरे को कम करने में मदद की जा सकती है। दूसरा, धर्म से जुड़ा प्रोस्पेक्ट भी यहाँ पर हो सकता है, जैसे हिंदू धर्म है, जैन धर्म है, यहाँ पर जो है इन धर्मों के अंदर खासकर मांसाहार को वर्जित माना गया है। कुछ नैतिक कारण भी हो सकते हैं, कई लोग जानवरों के अधिकारों के प्रति चिंतित होते हैं इसलिए वो मांस का सेवन नहीं करते हैं। यूरोप के अंदर खासकर आपको ये देखने को मिलेगा। पर्यावरण, मांस उत्पादन पर्यावरण के लिए हानिकारक माना जाता है क्योंकि मांस को जब हम स्टोरेज करते हैं तो फ्रीजर से वो जहरीली गैसें निकलती हैं। इसके अलावा बहुत सारे कारण होते हैं, इसलिए भी लोग जो है मांस खाना पसंद नहीं करते हैं। यही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो साइंस लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.